नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे और इस वीडियो पे tata power के वीकली एनालिसिस करेंगे, कौन से चार्ट पैटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, साइकोलॉजी क्या है, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स पे नजर रखना है, सब कुछ डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे इस वीडियो पे। इस वीडियो को अंत तक देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जिससे हमेशा आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते जाए। सो चार्ट एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले आज के ट्रेडिंग सेशन देखना बहुत ज़रूरी है। 113 आज के लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है, आप देख सकते हैं। ओपन प्राइस 108.40 है और लो प्राइस है 107 और 114.50 आज के हाई प्राइस है। इसे ज़रूर नोट डाउन कीजिए। तो चलिए अब चार्ट्स पे चलते हैं। तो डेफिनेटली ऑलमोस्ट अपने हाई के आसपास ही क्लोजिंग लिया है और चार्ट में अगर डेली के चार्ट को फॉलो करें तो कंटिन्यूसली एक अप ट्रेंड फेज में, स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड फेज में है। जहां पे भी स्टॉक में एक रिट्रेसमेंट आते हैं वहीं पे बाइंग प्रेशर देखने को मिलते हैं। देख सकते हैं higher high higher low maintain करके एक परफेक्ट एग्जाम्पल है अप ट्रेंड स्टॉक्स के जो आपके सामने tata power में देखने को मिल रहे हैं। अब एक चीज़ और देखना ज़रूरी है, आज से चार दिन पहले जो बुलिश कैंडल बने थे वहाँ से ऊपर पे टॉप पे एक सेलिंग प्रेशर आए थे, उसके बाद स्टॉक ने नीचे आना कोशिश नहीं किया। स्टॉक ने टाइम वाइज चार दिन से टाइम वाइज करेक्शन ले रहा था, उसके बाद आज के सेशन एक अच्छे बुलिश कैंडल के साथ इसने क्लोज लिया है, वो भी एक बेहतरीन वॉल्यूम के साथ क्लोज लिया है। इससे चार दिन पहले भी एक बेहतरीन वॉल्यूम आपको देखने को मिले, जो भी एवरेज वॉल्यूम आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं उससे बेहतर वॉल्यूम आपको आज देखने को मिला, वो भी एक अच्छे बुलिश कैंडल के साथ क्लोजिंग पे देखने को मिला। और एक चीज़ मैं दिखाना चाहूँगा कि स्टॉक ने जो यहाँ पे जो मेजर रेजिस्टेंस 109.50 या 110 एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है जिसके ऊपर आज क्लोजिंग इसको दे मतलब मिल चुका है। तो डेफिनेटली बुलिश हूँ इस हफ्ते में। आप अगर स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं या तो एक महीने के लिए आप स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो tata power एक बेस्ट एग्जाम्पल है जो आपको एज अ स्विंग ट्रेडिंग लेना चाहिए। ध्यान रहे ये मेरा पर्सनल एनालिसिस है, आपका नहीं है। सो आप भी जाके चार्ट को पढ़िएगा। आंख बंद करके कोई भी स्टॉक में ट्रेड लेने से पहले खुद भी चार्ट को एनालिसिस कर लीजिएगा। अब थोड़े से वीकली पिवोट पॉइंट्स के हेल्प से अगले हफ्ते जो वीकली पिवोट पॉइंट्स आने वाला है उससे मैं लेवल लेने की कोशिश करूंगा, क्योंकि ये नया हाई पे है, ऑल टाइम हाई पे चल रहे हैं, तो इसके प्रीवियस कोई प्राइस के ऊपर रेजिस्टेंस नहीं है। तो डेफिनेटली इसके लिए हमें वीकली पिवोट पॉइंट्स को यूज़ करना होगा जिससे हम कुछ टारगेट्स ले पाए। तो चलिए पिवोट पॉइंट्स को ले। सो, जैसे आप देख पा रहे हैं जो लेफ्ट साइड में जो पिवोट्स है ये इस हफ्ते के वीकली पिवोट्स थे। क्योंकि मैं स्विंग ट्रेडिंग के लिए देख रहा हूं तो मैं वीकली पिवोट्स को देखने की कोशिश करूंगा और जो राइट साइड में आपको पिवोट पॉइंट्स देखने को मिल रहे हैं वो अगले हफ्ते जो आने वाला है वीकली पिवोट पॉइंट्स उसके मेजरमेंट आपको देखने को मिलेंगे। सो डेफिनेटली अब अगर नज़र दें तो जो रिसेंट जो अगले हफ्ते जो सीपीआर आने वाला है वो थोड़ी सी वाइड सीपीआर होंगे, मतलब थोड़ी सी रेंजिंग भी रह सकते हैं, मगर ज़्यादा वाइड सीपीआर नहीं है, इसके कारण थोड़ी सी ट्रेंडिंग भी हो सकते हैं। सो नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस अगर आप खरीदना चाहते हैं तो आज के जो हाई पॉइंट है 114.50, इसके ऊपर आप ब्रेकआउट में खरीद सकते हैं, या तो आप ऑन रिट्रेसमेंट आपको इस सीपीआर के आसपास अगर स्टॉक आते हुए दिखते हैं 112 से लेके 109 के आसपास, इस रेंज पे स्टॉक अगर आपको रिट्रेसमेंट होते हुए देखने को मिलते हैं तो वहाँ पे भी आप स्टॉक को एक्युमुलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस अकॉर्डिंग टू वीकली है वो रेजिस्टेंस 116 है, आप देख सकते हैं राइट साइड में। उसके बाद रेजिस्टेंस 220 है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और उसके बाद जो रेजिस्टेंस 3 है वो हमें एक बार देखना चाहिए, स्टॉक 126.75 है, आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस 3 जो है वो 126.75 है और उसके बाद रेजिस्टेंस 430 के आसपास है। ज़रूर इसको नोट डाउन कीजिए और लेवल्स को देख के यहाँ पे जो, जो लेवल्स आपको देखने को मिल रहे हैं वो राइट साइड में, उसे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। स्टॉप लॉस कहाँ पे लेना चाहिए? स्टॉप लॉस के लिए आप कर सकते हैं 109 में आप अगर एक्युमुलेट करना चाहते हैं तो डब्ल्यू एस वन के नीचे स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं जो 107 ऑलमोस्ट है। सो, लगभग अगर हम कह पाएँ तो टारगेट्स क्या-क्या होना चाहिए। अगर ब्रेकआउट में खरीदते हैं तो 115 आप मान के चलिए, 115 में अगर आप खरीद के चलते हैं तो लगभग 120 के आसपास आप बुकिंग ले सकते हैं, पहला टारगेट। दूसरा टारगेट 126 के आसपास ले सकते हैं, तीसरा टारगेट 130 के आसपास ले सकते हैं। ओके, और स्टॉप लॉस आप 107 के नीचे मेंटेन कर सकते हैं। अगर ब्रेकआउट्स में अगर आप खरीद रहे हैं तो 112 से लेके 110 के नीचे भी, सॉरी 110 के नीचे भी आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। तो ब्रेकआउट अगर ब्रेकआउट में आप अगर खरीदते हैं तो 110 आपके लिए स्टॉप लॉस होगा। अगर डिप्स में खरीदते हैं तो 107 आपके लिए स्टॉप लॉस होगा। डिप्स के जो एरिया है वो 112 से लेके 109 के आसपास है, जो यहाँ पे वाइट सीपीआर आपको देखने को यहाँ पे ही खरीदना चाहिए और इसके एस वन के नीचे स्टॉप लॉस रखना चाहिए। अगर ब्रेकआउट मिल जाता है तो सीपीआर को ही एज ए स्टॉप लॉस आप देख सकते हैं, 110 के नीचे आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। कुछ ऐसा ही एनालिसिस था, कैसा लगा ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। अगर कोई क्वेरी है tata power के रिलेटेड तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। आशा करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा और हेल्पफुल लगता है तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे और लोगों के पास पहुँचे और लोगों को भी हेल्प मिले। Thank you.